नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल MIM News Express पर ये भी कहा कौम के लिए मैं आपसे इतनी दर्ख्वास्त करना चाता हूँ कि चुनाव आने वाले हैं अल्ला के वास्ते इसमें बट मत जाना सिर्फ एक ही आपका मकसद होना चाहिए कि बीजेपी को खराना है सांसा दे काहा कि बीजेपी ने देश के अंदरूनी हालात बेहत खराब कर दिये हैं और साथ की हसन ने कहा बीजेपी कॉमन सिविल कोड लाने वाली है यदि ये कानून आया तो मुसल्मानों के अधिकार छिन जाएंगे ये कानून आने के बाद आप दूसरी शादी नहीं कर पाएंगे मुसलिम परसनल लौग खत्म हो जाएगा मुसलिमों के सेक्शनिक संस्थानों का माइनौरिटी खत्म हो जाएगा इसके बाद मुसलिम संस्थानों में 50% मुसल्मानों के पढ़ने का अधिकार खत्म हो जाएगा आप चुनावों में बटे तो इसके नतीजे घातक होंगे इसलिए एक जुठो कर बीजेपी को हरा है सांसथ ने प्रदेश के मुखिवनती केश्व प्रसाद मौरे पर भी तीखा हमला बोला मुसल्मानों पर हाली में दिये गए केश्व प्रसाद मौरे के बयानों पर प्रतिक्रिया देते हुए सांसद ने कहा कि शब मौरे दिमागी बीमारी साइकोसिस से ग्रसित है उन्हें इलाज की जरूरत है इससे पहले भी कई बयान दे चुके हैं सांसद एस्टी हसन ने मुरादाबाद में इस्थित एक कारिक्रम में जयाप्रदा पर विवादित बयान दिया था उन्होंने इश्यारों में रामपुर की पूर्वसांसद जयाप्रदा को मंच से कवायफ कहकर संबोधित किया इन सभी बयानों से बीजेपी हार जाएगी या फिर सच में बीजेपी कॉमन सिविल कोड लाने वाली है आपकी क्या राय है इस बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएगा इसके साथ ही देखते रहें मायम न्यूज एक्प्रेस